Hello everyone and welcome back to Apni Kaksha. आज की वीडियो में मैं तुम्हें कराऊंगा linear equation in two variables का लास्ट लेक्चर। इसके बाद यार एनसीईआरटी सॉल्यूशंस और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ज़्यादा, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा है मैं तुम्हें एक रिकैप दे देता हूँ। और हाँ यार, सेम शर्ट में लेक्चर फोर में, क्योंकि भाई तुम्हारा भाई मेहनत करता है भाई, एक ही दिन में दो वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, लाइक कर दो वीडियो को। तो, तो यार आज की वीडियो में हम करने के उससे पहले मैं तुम्हें बताने वाला था लीनियर इक्वेशंस में हमने अभी तक क्या क्या उखाड़ रखा है। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक था यार सब्स्टिट्यूशन, फिर एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तीन वेज देखे हमने, तीन एल्जेब्रिक वेज देखे, ठीक है। फिर हमने लास्ट लेक्चर में क्या किया, ग्राफिकल मेथड देखा है, ठीक है, ग्राफ के क्वेश्चंस किए थे, याद है ना तुम्हें। तो अब इस लेक्चर में उसको कंटिन्यू करके हम ग्राफ्स का, एल्जेब्रा का यूज करके जो लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, जो बाय the way NCERT में सेकंड टॉपिक है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है कंसिस्टेंसी एंड इनकंसिस्टेंसी। ये सब यार जब तुम इलेवन ट्वेल्थ में मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट पढ़ रहे होगे तो लीनियर इक्वेशन तुम पता है क्या पढ़ोगे, linear equation in three variables, ठीक है, थ्री इक्वेशंस आएगी वो, तो वो भी इसका एक तरीके से प्रो मैक्स वर्जन है वो, तो उसमें भी एक कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट वर्ड बहुत ज़्यादा आता है, कॉलेज के मैथमेटिक्स में भी बहुत ज़्यादा आता है। तो इसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले यार कंसिस्टेंसी मतलब हाँ यार तुम मन लगा के काम कर रहे हो, जैसे एक ऑफिस में हो, ठीक है, कंसिस्टेंट हो तुम, तुम आदमी कंसिस्टेंट हो या तुम इंसान कंसिस्टेंट हो, इसका क्या मतलब है कि रेगुलरली काम कर रहे हो तुम। इनकंसिस्टेंसी बीच में थोड़ा बहुत वो आ रहे हैं, ठीक है, हर्डल्स आ रहे हैं जो भी है। तो देखते हैं यार अपने कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी को। लीनियर इक्वेशन की बात कर रहे हैं तो दो line, consider the lines, basically मुझे लिखना था consider the equation, slash slash कर देते हैं, equation, pair of linear equation in two variables, right. तो ऑफ कोर्स हमेशा की तरह A one X plus B one Y is equal to C one, या फिर एक्चुअली यार इसको ना ये कर देते हैं, ये होगा प्लस, ठीक है, plus C one is equal to zero plus C two is equal to zero, एक ही बात है वैसे तो यार। ये है मेरी दो equations, linear equation in two variable. तो मेरे पास ना यार तीन केस होते हैं कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी बताने के। क्या केस होते हैं यार, अगर मेरा A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two होता है, तो इसका मतलब होता है कि मेरे पास इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं। अब तुम बोलोगे यार इनफाइनाइट सॉल्यूशंस का क्या मतलब हुआ? इन तीनों केसेस से पहले ना यार एक बार कुछ ग्राफ देखते हैं। कभी भी मेरे पास दो लाइन होती है ना ग्राफ पे, तो उनका बिहेवियर चेक करते हैं जरा, ठीक है। यार ये मेरा ग्राफ पेपर है, राइट। पहली मैं ऑरेंज से लाइन बनाऊंगा, दूसरी लाइन मैं ब्लू से बनाऊंगा, ठीक है। दो लाइंस की बात हो रही है क्योंकि पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस है। तो अगर मैं एक पहली लाइन बनाता हूं कुछ ऐसी, अगर मान लो लाइंस के क्या कंडीशंस होती है, या तो पैरेलल होगी आपस में या इंटरसेक्टिंग होगी, क्या मतलब यार इसका। मान लो पैरेलल लाइंस है, ये दोनों आपस में पैरेलल लाइंस है, क्या इस बात में कोई डाउट है? नहीं, ये इससे पैरेलल है, राइट। तो इनके कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हुए, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस Is equal to question mark. कितने हुए? एक भी नहीं। क्यों? अरे यार नंबर ऑफ सॉल्यूशन क्या होता था? लास्ट लेक्चर में मैंने तुम्हें बताया था, जब मेरी लीनियर इक्वेशन एक दूसरे को कट करेगी वो होता था मेरा सॉल्यूशन। ग्राफिकल मेथड ही वही था मेरा, राइट। अगर पैरेलल लाइंस ऐसी होती है जो कभी मीट ही नहीं करेगी एक दूसरे को, तो इसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं होगा। तो इस चीज़ को एक बार साइड में रखते हैं। ये तो हो गया यार एक केस जिसमें मेरी जो है क्या कहते हैं लाइंस होती है वो है पैरेलल, इसको एक बार यहाँ साइड में फेंकते हैं, ठीक है। ऐसे ही बनाते हैं यार एक और ग्राफ। अगर मेरे पास वापस से ग्राफ का शीट बनाता हूँ, ठीक है। अब बनाते हैं अपना दूसरा केस। ये पहली लाइन है यार और ये दूसरी लाइन है। ऑब्वियसली तुम देख सकते हो कुछ अच्छी सी बनाते हैं यार, ये रही, ठीक है। ये एक जगह कट कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो इनका एक सॉल्यूशन है, अभी है। इसको फिर से यार क्या करते हैं हम, इसको रखते हैं यार साइड में, छोटा करके थोड़ा सा, ठीक है। अब बनाते हैं अपना तीसरा केस। अब तुम बोलोगे यार एक और केस है, या तो मेरी दो लाइंस कभी भी पैरेलल होती है या इंटरसेक्टिंग होती है, मतलब इनके अलावा और क्या हो सकता है? तो हो सकता है यार एक्चुअली में वो टेक्निकली कुछ है नहीं, बट ये देखो, अगर मेरी पहली लाइन मान लो ये ऑरेंज वाली मैंने बनाई, राइट, पहली लीनियर इक्वेशन। अब अगर मान लो जो दूसरी लाइन है वो कुछ ऐसी है, इसका भी कलर पहले तो ब्लू कर देते हैं, ठीक है। अगर वो इस पे ओवरलैप कर दे, क्या करे, ओवरलैप कर रही है, कोइंसाइड कर रही है, तो इसको हम बोलते हैं केस थ्री। हमारा जो थर्ड केस है बेसिकली, मतलब तीन अलग अलग केस है, वन टू थ्री तो नेमिंग छोड़ दो, बस तीन केस है बेसिकली। यार ये तो वही बात हो गई ना, एक तो मैं बेसिकली बहुत बोलता हूँ यार <laughs> ये जो, ये तो वही बात हो गई ना, जो ये वाला मैंने इमेज बनाई है, ये वाली जो ग्राफ है, ये दोनों लाइन सेम नहीं हो गई, बिल्कुल सही, कोइंसाइड कर रही है यानी कि सेम लाइन है। अब एक बार देखते हैं यार इनके कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं, इनका पहले यार थोड़ा सा साइज छोटा कर देते हैं, फिर इनके बारे में मैं तुम्हें बताता हूँ। जैसे कि तुम देख सकते हो गाइस कि ये है हमारे वो तीन केसेस, ठीक है। एक बार इनके बारे में लिखते हैं, ये किस टाइप की प्रकार की लाइनें होती है, ये होती है पैरेलल, कोई डाउट है इसमें? नहीं। वेयर एज इसको हम कहते हैं इंटरसेक्टिंग, लिख देते हैं, सब कुछ लिखेंगे इन तीनों के बारे में हम जितना हमें जानकारी है, ठीक है। फिर हम जो मैंने पीछे चीजें लिखी थी ना ये, इनके बारे में हम जस्ट अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो एक बार देखते हैं यार, ये जो तीसरा होगा ये क्या होगा यार, इनको कहते हैं लाइंस कोइंसाइड, लाइंस कोइंसाइड, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब इसके बारे में एक चीज देखते हैं, पैरेलल में नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने हैं? No solution because of no intersection, right. यहां हमारे पास होता है वन सॉल्यूशन, यार वन सॉल्यूशन को ना मैं एक और चीज बोलता हूं, यूनिक सॉल्यूशन। यूनिक का मतलब सिर्फ एक, तो one slash unique, unique solution, right. जब लाइंस आपस में ही कोइंसाइड कर रही है तो वो कितने पॉइंट्स पे टच कर रही है या कट कर रही है, जैसे यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे जीरो पॉइंट्स, ठीक है, यहाँ पे तो इनफाइनाइट पॉइंट्स है, हर पॉइंट पे एक दूसरे को टच कर रही है, तो यहाँ पे मैं बोलता हूँ infinitely many solutions, infinitely many solutions, ठीक है। अब ये तीन केस हो गए। अब एक बार देखते हैं कि जो ये कोफिशिएंट्स मेरे A one B one C one A two B two C two है, इनका क्या लेना देना है हमारे इनसे, क्या बोलते हैं, तीनों केसेस से, और कैसे हम सिर्फ ये देख के डिटरमाइन कर सकते हैं कि इन तीनों में से कौन सा केस होगा without even solving the equations, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट बात बोली है मैंने यहाँ पे, ठीक है, तो ध्यान देना इस चीज को, ठीक है। तो यार देखते हैं अब कि कैसे ये जो तीन केस है हमारे, ये इन तीन डायग्राम से मैच करते हैं, कौन सा डायग्राम किसमें फिट बैठता है, ठीक है। तो जो ये मेरा पहला वाला केस है ना कि A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, ये होता है इनफाइनाइटली सॉल्यूशंस का केस, यानी कि इस केस में हमारी जो लाइंस है वो आपस में क्या करती है, कोइंसाइड करती है, ओवरलैप करती है। तो ये तीसरा केस था। इस केस में हमारे पास होता है ए वन, यहां लिख भी देते हैं, is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. दूसरे केस की बात करते हैं अपनी, दूसरा कौन सा केस है, A one A two B one B two not equal to C one C two. यार इसका मतलब क्या हुआ, सबसे पहले तो मैं तुम्हें ये बता देता हूं। इसका ये मतलब होता है कि सबसे पहले तो ये इक्वल होना चाहिए, जो ये रेशियो आएगी, मान लो कोई भी रेशियो है वो इसके बराबर ना हो बस, ठीक है। तो ये होता है हमारा पैरेलल लाइंस का केस, यानी कि नो सॉल्यूशंस, ठीक है, नो सॉल्यूशंस, राइट। तो यहां पे लिख देते हैं कितना, नो सॉल्यूशंस स्लैश, इसमें हम लिख सकते हैं क्या चीज, इसमें हम क्या लिख सकते हैं कि ये हमारी lines are parallel, lines are parallel. तो अब देखते हैं अपना तीसरा केस जो कि है A one A two not equal to B one B two. तुम बोलोगे यार भाई यार मैंने सी वन और सी टू का तो जिक्र ही नहीं किया, क्योंकि जरूरत ही नहीं है यार। अगर मेरा ए वन ए टू और बी वन बी टू आपस में बराबर है तो मैं इन दोनों केसेस में देखूंगा, फिर मैं इसकी बात करूंगा। अगर ये पहले ही इक्वल नहीं है तो सीधी सी बात है, इस केस में हमारे ये नो लिखा है, नंबर नहीं लिखा है, इस केस में हमारे वन सॉल्यूशन होता है स्लैश यूनिक सॉल्यूशन, और हमारी लाइंस क्या होती है, लाइंस आर क्या कहते हैं ये चीज इंटरसेक्टिंग, लाइंस आर इंटरसेक्टिंग। अब यार ये सब तो हमने देख लिया, इसके क्वेश्चन भी करेंगे, बट उससे पहले तुम ये सोच रहे हो कि यार टॉपिक का नाम ही कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी था, भाई अभी तक तो मैंने इस्तेमाल ही नहीं किया उन वर्ड का, तो अभी बताता हूं। ये देखो, इनमें से जो ये दो केसेस है, सबसे पहले यहां लिख देते हैं यार हम, इसको लिख देते हैं वन, इसको लिख देते हैं टू, इसको लिख देते हैं थ्री। कंफ्यूज मत होना यार इन वन टू थ्री से, ठीक है, वो डिफरेंट है, साफ साफ तुम देख सकते हो। या तो ऐसा करते हैं, काम ही कर लेते हैं, पहले पैरेलल था, पहले कोइंसाइड था, पैरेलल था, इंटरसेक्टिंग था, तो ऐसा करते हैं चेंज कर लेते हैं, ठीक है। पैरेलल को हम बीच में ले आएंगे, या नहीं यार इसमें तो मेहनत है, छोड़ो <laughs> एक ही बात है, ठीक है। तो हमारे पास ये तीन केस है हमारे, राइट। इसमें मैं क्या बोल रहा था तुम्हें कि जो ये मेरा पहला केस है, दूसरा केस है, तीसरा केस है, इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। पहले में मेरे पास एक भी सॉल्यूशन नहीं है, दूसरे में एक है, तीसरे में इनफाइनाइट है। अगर कभी भी सॉल्यूशन आता है, भले ही वो एक हो या इनफाइनाइट हो, तो इन दो केसेस को हम बोलते हैं, जिन पे मैं टिक लगा रहा हूं, इनको हम बोलते हैं कंसिस्टेंट। इनको हम बोलते हैं कंसिस्टेंट। मतलब कि अगर कोई दो लाइनें इन दोनों चीजों को फॉलो कर रही है, मतलब या तो वो सेम लाइन है, ठीक है, या फिर वो इंटरसेक्टिंग लाइन है, तो हम बोलते हैं the pair of lines are consistent, they have a consistent solution. Consistent सीधी सी बात है, ठीक है। जबकि जो ये चीज है मेरी फर्स्ट स्टेप पैरेलल होता है, इसको मैं बोलता हूं इनकंसिस्टेंट। यहां हम क्या लिखते हैं, इनकंसिस्टेंट, इसको लिख देता हूं नीले से यार मैं। क्या चीज यार फिर से बताओ, इनकंसिस्टेंट, ठीक है। इनकंसिस्टेंट का सीधा सीधा मतलब होता है कि एक भी सॉल्यूशन ना हो, उसके अलावा जो भी चीज है वो आता है मेरा कंसिस्टेंट के अंदर, राइट। तो ये चीज हमने देख ली, बस इसका यही मतलब था। एक बार यहां भी लिख लेते हैं यार। पहला केस क्या है मेरा, कंसिस्टेंट। पहला केस क्या है, कंसिस्टेंट। क्यों इस केस में, क्योंकि ये है इनफाइनाइट सॉल्यूशंस के लिए, ये नो सॉल्यूशंस है तो ये है इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट। और ऑफ कोर्स तीसरा वाला भी क्या है मेरा, कंसिस्टेंट है, ऑफ कोर्स इसमें तो एक ही सॉल्यूशन आ रहा है। तो एक बार देखते हैं इसके सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बहुत ही फट्टू टॉपिक यार, जब तुम्हें ये चीज समझ आ गई ना बस अब अब सीधा क्वेश्चन शुरू करूंगा। देखो 10 से 12 क्वेश्चन है यार, इतनी जल्दी निपटाऊंगा, तुम देखना यार, एग्जाम में भी तुम्हें यही करना है। बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन आते हैं इसके, ठीक है। तो बिना किसी देरी के यार शुरू करते हैं इन क्वेश्चंस को। तो शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस के साथ, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, show graphically that the system of equations three x plus two y is equal to seven, six x plus four y is equal to five has no solution. देख के घबराना मत क्वेश्चन को यार। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें मुझे दे क्या रखा है। शो ग्राफिकली, ये चीज भी हम पढ़ चुके हैं। तो मेन चीज क्या होती है ग्राफिकली का मतलब यार हमें ग्राफ तो बनाना पड़ेगा, दोनों को प्लॉट करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहली चीज मैंने क्या देखी, मुझे करना है प्लॉट, ठीक है। दूसरी चीज मैंने क्या देखी यहां से, हैज नो सॉल्यूशन। नो का मतलब क्या होता है, पन्ना पलटते हैं एक बार अगर तुम भूल गए हो। नो सॉल्यूशन का मतलब पैरेलल लाइंस। तो मुझे बस ये बताना है एट the end कि ये पैरेलल लाइंस है, कि ये क्या है मेरी पैरेलल लाइंस है। और पैरेलल लाइंस कब होती है, जब मेरा ये वाला केस होता है, A one A two B one B two तो बराबर होते हैं, पर सी वन सी टू बराबर नहीं होता। ये सारी चीजें देखेंगे। सबसे पहले तो ग्राफिकली बस शो करना है मुझे। दोनों की प्लॉटिंग हम शुरू करते हैं। पहली प्लॉटिंग क्या है यार मेरी, three x plus two y is equal to seven. X को जीरो पुट करो तुम्हें वाई मिल जाएगा कितना यार, सेवन बाई टू। तुम वाई को जीरो पुट करो तुम्हें एक्स मिल जाएगा seven by three. I guess तुम समझ गए होगे। तो ऐसा करो सेवन बाई थ्री कहीं ना कहीं तो आ रहा होगा यार, सेवन बाई टू भी कहीं ना कहीं आ रहा होगा, तो उसको देखते हैं। सेवन बाई टू यानी कि थ्री पॉइंट फाइव, तो वाई की वैल्यू ज़्यादा है। अगर मान लो ये सेवन बाई टू है तो ये सेवन है मतलब, और ये भी सेवन है, तो बाई थ्री को यहाँ कहीं यहाँ होगा।
ठीक है, मैं ऐसी रेफरेंस लाइन ले रहा हूँ, इन दोनों पॉइंटों को एक बारी के लिए यहीं लिखो, जोड़ो मत, एक सेकंड रुक जाओ, ठीक है। फिर सेकंड लाइन मुझे दे रखा है six x plus four y is equal to five, right. तो यहाँ पे अगर मैं एक्स को जीरो पुट करता हूँ तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाती है यार, फाइव बाय फोर। और अगर मैं वाई को जीरो पुट करता हूँ तो एक्स की वैल्यू आ जाती है कितनी, five by six. Five by four is a number greater than one but definitely less than both of these quantities, तो इससे तो छोटी क्वांटिटी है। और फाइव बाय सिक्स क्या फाइव बाय फोर से बड़ा है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, वो तो वन से भी छोटी क्वांटिटी है। तो मेरा फाइव बाय सिक्स एक्स है, तो वो तो कहीं यार यहाँ आ जा आ रहा होगा, ये है मेरा कहीं फाइव बाय सेवन नहीं यार, it is five by six, right. And five by four थोड़ी बड़ी क्वांटिटी है बट वो फिर भी सेवन बाय टू से छोटी ही है, तो वो भी कहीं यहाँ आएगी यार मेरी फाइव बाय फोर मान लेते हैं, ठीक है। तो इसको भी कलर कर देते हैं फाइव बाय फोर, राइट। दोनों लाइंस को आपस में जोड़ दो, दोनों लाइंस को जोड़ दो तो तुम ये देखोगे यार कि ये लाइंस आपस में पैरेलल आ रही है। मैंने यार एक रफ डायग्राम बनाया है, तो दूसरी लाइन को ज्वाइन करते हैं यार। अब दूसरी अगर मैं ज्वाइन करूंगा तो यार वो बिल्कुल ना इसके पैरेलल ही आएगी। ऑल्दो हो सकता है मैंने डायग्राम गलत, <laughs> डायग्राम भी बढ़िया बनाया है वैसे तो, ठीक है। तो अगर तुम प्रॉपर एक ग्राफ पेपर पे प्लॉट करोगे, क्योंकि अगर क्वेश्चन ग्राफिकली दे रखा है तुम्हें मिलेगा एक ग्राफ पेपर, तुम जब ज्वाइन करोगे लाइनों को सारे पॉइंट्स को प्लॉट करके, तो तुम यही देखोगे कि आपस में जो लाइंस है वो शुद्ध पैरेलल आ रही है, शुद्ध, ठीक है। तो पैरेलल आ गई, तो यहां से तुम दिखा देना कि they have no solution because they are parallel. Also यार अगर तुम्हें लग रहा है कि ये चार नंबर का क्वेश्चन या तीन नंबर में भी आ गया है and this thing is not sufficient, ठीक है, तो तुम अपना ए वन ए टू वाली बात दिखा दो। जैसे अब मुझे बताओ ए वन क्या है, A one upon A two की वैल्यू कितनी आ रही है, three upon six is equal to half, ठीक है। B one upon B two की वैल्यू कितनी आ रही है यार, वो आ रही है two upon four is equal to half, तो डेफिनेटली इंटरसेक्ट तो नहीं कर रही लाइंस, ठीक है। फिर C one upon C two की वैल्यू कितनी आ रही है, सेवन अपॉन फाइव। तुम बोलोगे यार ये तो इधर होना चाहिए ना, minus seven is equal to zero करना चाहिए, एक ही बात है क्योंकि दोनों ही इक्वल टू के उस साइड है, ठीक है। क्लियरली यार A one A two B one B two equal है पर सी वन सी टू के बराबर नहीं है, मतलब lines are parallel, they have no solution. बस इतना सा दिखाना है, फुल मार्क्स। कितना सिंपल था ना। बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो करते हैं गाइज अपना ये वाला क्वेश्चन। अब क्या दे रखा है मुझे question, the pair of linear equations three x by five, five y plus three is equal to seven and nine x ten y is equal to fourteen is consistent, inconsistent, consistent with one solution, consistent with many solution. यार जैसे कि तुम जानते हो, जो मैंने तुम्हें ग्राफ चीज सिखाई है, इनकंसिस्टेंट लाइन सिर्फ तब होती है जब नो सॉल्यूशन होता है, जबकि कंसिस्टेंट तब होती है लाइन जब या तो वन सॉल्यूशन या इनफाइनाइट में से कोई भी हो। तो जैसे इस क्वेश्चन में हमें ऑप्शन दे रखे हैं, या वन है या मैनी, मैनी सॉल्यूशन है। मैनी का मतलब बेसिकली इनफाइनाइट ही होता है, ठीक है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, ठीक है। वैसे हाँ आइडेंटिटी अगर हो वो फिर इक्वेशन नहीं बचेगी। एनीवेज फिर कंसिस्टेंट की अगर मैं बात करूं, इसका मतलब एक्चुअली हाँ इनकंसिस्टेंट का मतलब अगर पैरेलल हो लाइंस, चेक करते हैं, काफी ज्यादा सिंपल नहीं है। मुझे बस ये निकालना है सबसे पहले तो A one upon A two की वैल्यू बताओ यार। ए वन कितना है यार, इसका कोफिशिएंट देखो थ्री बाई फाइव, इसका कोफिशिएंट देखो नाइन, राइट, ये दोनों देखो तो three divided by five divided by nine, ठीक है, वो अपने आप मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये कट के हो गया वन अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। बी वन बी टू की वैल्यू कितनी है यार मेरी, बी वन बी टू कितना है, बहुत सिंपल यार, five by three divided by ten, तो ये कर दो तो कितना आ जाएगा five by three divided by ten, तो इसको काटो यार, ये बचा टू, तो आंसर आ गया वन अपॉन सिक्स। क्या मुझे सी वन सी टू निकालने की जरूरत है? नहीं, मत निकालो, जरूरत ही नहीं है। क्यों? अगर मेरे पास डायरेक्टली ये चीज निकल जाती है कि A one A two B one B two आपस में इक्वल नहीं है, क्लियरली तुम लिखोगे clearly A one A two not equal to B one B two, इसका मतलब क्या है कि हमारा जो सॉल्यूशन है वो कंसिस्टेंट है, जो पेयर ऑफ लाइन है वो कंसिस्टेंट है और वन सॉल्यूशन है, और ये क्या है, इंटरसेक्ट कर रही है आपस में, ठीक है। याद रखना बार बार ये क्वेश्चन करेंगे ताकि तुम्हें याद रहे, तो C is the correct answer. जल्दी से बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। अब इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तुम्हारे पास जिसमें तुम्हें के दे रखा होगा, find the value of k या फिर ए या फिर बी, कुछ भी दे देंगे तुम्हें, for which the system has, system of equations actually has नहीं है यार, सिस्टम ऑफ इक्वेशन ये वाला, ये वाला हैज नो सॉल्यूशन, ठीक है, इसको काट देते हैं, कंफ्यूजन ना हो। सिस्टम ऑफ इक्वेशंस, अब यार सिस्टम ऑफ इक्वेशंस का क्या मतलब होता है, बेसिकली ये बस ये दे रखा है पेयर ऑफ लाइंस या फिर पेयर ऑफ इक्वेशंस, कोई बड़ी चीज नहीं है। पहली इक्वेशन ये दे रखी है, दूसरी इक्वेशन ये दे रखी है, इसमें लिखा है कि सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, नो सॉल्यूशन। याद रखो फॉर, फॉर तुम ये लिखोगे नो सॉल्यूशन। क्लियरली तुम्हें एक बात लिखनी है कि A one upon A two must be equal to B one upon B two, parallel हो रहे lines, and this thing is not equal to C one upon C two. बार बार पीछे जाके ये चीज देखो, बार बार देखो तभी याद रहेगी तुम, ठीक है। अब यार चेक करते हैं यार हमारा A one upon A two कितना आ रहा है यहाँ से, उसकी वैल्यू है, इसका कोफिशिएंट है वन, एक्स का यहाँ है टू, तो वन अपॉन टू। फिर देखते हैं यार अपना B one upon B two कितना आ रहा है, ठीक है, बी वन आ रहा है अगेन वन अपॉन के, ठीक है। इसके बाद एक बार C one upon C two भी देख लेते हैं एक बारी के लिए, फिर देखेगी चीजें, वो कितना आ रहा है minus four upon minus three. तुम बोलोगे माइनस थ्री कैसे, इसको इक्वल टू जीरो कर सकते हो ना तुम, कोई बड़ी चीज है नहीं, अभी के लिए थ्री के इक्वल रखते हैं, जो कि आ गया फोर बाय थ्री, राइट। अब मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले तो इसको इक्वल बनाना है मुझे विदाउट एनी डाउट, तो मुझे वन अपॉन टू को वन अपॉन के बनाना होगा, तो क्लियरली यहां से तुम देख सकते हो के तो दो होगा, के की वैल्यू आ गई टू, और ये जो दोनों रेशो है, ये दोनों रेशो मेरी हो गई half. C one by C two तो मेरा फोर बाय थ्री है, तो ये तो सेटिस्फाई हो रहा है ना कि A one by A two हो गया B one by B two के बराबर, बट वो C one by C two के बराबर नहीं है।
और कब बराबर हो रहा है बी वन बी टू के? जब के मेरा परमानेंटली टू होना चाहिए। तो अगर के टू है तो ये बराबर है, ये बराबर नहीं है, यानी कि नो सॉल्यूशन, यानी कि lines are parallel and inconsistent, ठीक है। तो इसका मतलब के के बराबर two value, D is the very correct answer. तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एक और चीज, अगर तुमसे क्वेश्चन में ये पूछ लिया गया, हो सकता है ये नो सॉल्यूशन की जगह ना तुम्हें बोल दे इनकंसिस्टेंट, तो एक ही बात होती है, कोई डिफरेंस नहीं है। इनकंसिस्टेंट, क्या स्पेलिंग लिख रहा हूं, कंसिस्टेंट, ठीक है। या फिर तुमसे बोल दे लाइंस आर पैरेलल, तीनों वर्ड यूज कर सकते हैं। अब अगर तुमसे ये पूछा जाता कि ऐसी वैल्यू निकालो सच दैट ये लाइंस इंटरसेक्ट कर रही है, तो तुम क्या करते? सिंपल सी बात है यार, इंटरसेक्ट के लिए मैं A one by A two को नॉट इक्वल कर देता हूं B one by B two से, तो इसका मतलब one upon two not equal to one upon K, यानी कि मेरा के बस दो के बराबर नहीं होगा, बाकी कुछ भी बना दो इसको, बाकी कुछ भी बना दो इसको, के बस मेरा दो के बराबर नहीं होना चाहिए। और C one by C two का तो मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर तुमसे ये पूछा गया कि या तो इसमें ये पूछ ले तुमसे कि द लाइंस आर कोइंसाइडिंग या फिर it has infinitely many solution, तो क्या उसका कोई केस हो सकता है? नहीं। तो गाइस अब करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। सारे क्वेश्चन सेम है वैसे, कोई बड़ी चीज नहीं। Again find the value of K for which the following pair of linear equation have infinitely many solutions. पूछ लिया ना यार ये, इसका क्या मतलब होता है यार, इस चीज का हमारा क्या मतलब होता है कि इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस है, बताओ जरा। इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन का मतलब लाइंस आर कोइंसाइडिंग, ठीक है, lines are coinciding right, and it is consistent. हो सकता है ये भी पूछ देते consistent and infinitely many solution, एक ही बात है वैसे, मतलब उसमें होगा ही होगा वो चीज, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास क्या होता था कि A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two, ये होना ही पड़ेगा, इसके बिना मेरा काम नहीं होगा, सीधी सी बात। तो चलो इक्वल बना देते हैं यार। सबसे पहले ए वन कितना है, अगर मैं निकालता हूँ, पेन को लगाओ यार यहाँ पे, A one by A two कितना हुआ यार मेरा, टू बाय के प्लस वन। समझ आ रहा है ना, दो इक्वेशन मैंने कौन सी लिखी है, two x three by seven k plus one x two plus two k minus one by four k minus eleven, ठीक है। तो A one by A two कितना हो गया मेरा यहाँ से, two upon k plus one, very good. फिर हमारा B one by B two कितना हो गया यार, ये हो गया three upon two k minus one, सही। और फिर हमारा C one by C two कितना हो गया, ये हो गया मेरा seven upon four k minus eleven. Again यार मुझे माइनस लिखने की इतनी जरूरत नहीं है, मतलब मैं टेक्निकली ये कर सकता हूँ minus seven upon minus four k plus one, but that is the same exact thing. तो चले सब ठीक है। अब करते हैं यार, इन दोनों को इक्वल बनाओ, फिर इसको भी इक्वल बनाओ, दोनों काम करने हैं साथ साथ। पहले इन दोनों को इक्वल बनाते हैं, तो ए वन और A two B one B two बराबर है, तो इसका मतलब two upon k plus one must be equal to three upon two k minus one. Cross multiply कर दो आपस में, कितना आ जाएगा, two into two k minus one कितना होता है, four k minus two is equal to three k plus three. यहां से के इधर बच गया सिर्फ, के की वैल्यू आ गई टू प्लस थ्री यानी कि फाइव।
तो k is equal to five अगर k five है तो ये दोनों तो बराबर है, चलो ठीक है। बट क्या अभी क्वेश्चन खत्म हो गया है? नहीं, ये भी तो चेक करना है मेरे को c1 one by C two k जब मेरा फाइव होता है तो ये किसके बराबर होगा? देखते हैं। C1 one by C two की value at c1 by C two at k is equal to five ये लिखने का एक तरीका है मान लो। तो ये आ गया सेवन अपॉन कितना हो गया? Four into five twenty minus one nineteen अरे यार, ये तो बिल्कुल भी इक्वल नहीं है हमारा इसके बराबर, जो हमारा ये वाला रेशो आया था। पहले चेक तो कर लो रेशो क्या है, ये तो हमने देखा ही नहीं। जो हमारा A one by A two है और B one by B two है रेशो तो पता ही नहीं हमने, देखते हैं उसको। दोनों सेम आएगी क्योंकि हमने इक्वेट किया है। तो of course two upon five plus one यानी कि टू अपॉन सिक्स यानी कि वन बाय थ्री तो definitely one by three is not equal to seven by nineteen तो ये कौन सा केस बन रहा है हमारा एक्चुअली में? ये बन रहा है A one A two is equal to B one B two is not equal to C one C two वो भी किस पे? एट ये तब हो रहा है जब के मेरा थ्री है। तो मुझे बताओ ये कब होगा? कभी भी नहीं होगा। हो ही नहीं सकता के की ऐसी कोई वैल्यू ही नहीं है। हमने देख लिया ना इन दोनों को इक्वेट करके। अब वो जब इसके बराबर ही नहीं आ रही तो हम क्या करें? क्या हम इन दोनों को पहले इक्वेट करें? फिर वो इसके बराबर नहीं आएगी। ठीक है? तो तुम लिखोगे there is no such value of k there is no such value of k या फिर no such value of k exist at all ठीक है? No such value of k for which the solution the equations have infinitely many solutions ठीक है? बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ़। तो गाइस करते हैं अपना ये वाला क्वेश्चन अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है मेरा। Find the value of k देखो सेम क्वेश्चन आए जा रहे हैं, मैं कह रहा हूँ ना, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो मैं बस यार ये जो हम मैंने चीज़ तुम्हें बहुत प्यार से पढ़ाई है यार, दो पेज है बस बस दो पेज है यार, मन लगा के यार इसको याद करो, मन लगा के इसके क्वेश्चंस करो, सारे क्वेश्चंस उखाड़ दोगे तुम इसके। पहले तो यार ये वाली बातें जो मैंने बताई है, फिर ये दो। तुम डायग्राम बना लो, तुम्हें अपने आप ही सब कुछ याद हो जाएगा। कंसिस्टेंट का मतलब ही क्या है कि कुछ आना चाहिए, इनकंसिस्टेंट का मतलब नहीं आना चाहिए, नो सॉल्यूशन है। पैरेलल लाइंस देखते ही तुम कह सकते हो कभी मीट नहीं कर रही, कभी कट नहीं कर रही, कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। इंटरसेक्टिंग में एक ही जगह कट कर रही है, इसमें तो पूरा कट कर रही है तो इनफाइनाइटली मैनी। तो जैसे ही तुम डायग्राम बनाओगे तो याद करने की तुम्हें इतनी जरूरत नहीं पड़ेगी, और जितने क्वेश्चंस तुम ज़्यादा से ज़्यादा करते रहोगे तो ये तीन चीज़ें अपने आप ही मन में याद हो जाएगी तुम्हें। तो ठीक है, ज्ञान हो गया। क्वेश्चन पे बढ़ते हैं अपने। Find k for which following pair of linear equations, ठीक है, have infinitely many solution. Again same question है यार, बताओ अभी अभी हमने ये किया था सेम क्वेश्चन, बट ये फिर भी मैं करके दिखाऊंगा चाहे सेम हो, क्योंकि इसमें एक्चुअली में वैल्यू आ रही है। कैसे आ रही है यार, देखते हैं अपने आंसर में। For infinitely many solutions a one upon a two must be equal to b one upon b two must be equal to c one upon c two. ये तो गोल्डन रूल तुम्हें याद रखना ही है, ठीक है।
अब देखते हैं मेरा A one by A two actual में क्या आ रहा है, वो आ रहा है two upon k minus one. मेरा B one upon B two actually में क्या आ रहा है, वो आ रहा है थ्री अपॉन के प्लस टू। और मेरा C one upon C two actually में क्या आ रहा है, सेवन अपॉन थ्री के। कोई डाउट है इसमें? नहीं। हमेशा की तरह मैं इन दोनों को इक्वेट करूंगा पहले, तो two upon k minus one is equal to three upon k plus two. Cross multiply कर दो तो आ गया मेरे पास कितना यार आंसर यहाँ से, two k plus four is equal to three k minus three. K को इस साइड ले जाओ, थ्री को इस साइड ले आओ, तो मेरा के आ गया सेवन। तुम देख सकते हो seven is equal to k, three k और टू के कट के के बचा, थ्री उस साइड चले गया, तो के आ गया सेवन। अब एक बारी के लिए हम इन दोनों रेशियोज को देखते हैं, ये सेम आएगी, वो तो हमने इक्वेट ही कर दिया ना, देखते हैं कि क्या आने वाली है। तो देखते हैं two upon seven minus one is equal to two upon six, यानी कि वन अपॉन थ्री। ओ पहले भी वन वन अपॉन थ्री तो आया था, राइट। चलो एनीवेज क्वेश्चन ही अलग है। तो मेरा रेशियो आ गया one by three. Clearly A one by A two मेरा आ गया कितना, वन बाई थ्री। अगर के मेरा सेवन है और मेरा B one by B two भी आ गया वन बाई थ्री। तुम बोलोगे मैंने चेक तो किया ही नहीं बी वन बी टू, यार चेक करने की क्या जरूरत है, जब मैंने दोनों को इक्वेट ही तो कर दिया तो सेम ही आएगा। C one by C two को देखते हैं वो कितना आएगा, के की किस वैल्यू पे, C one by C two at k is equal to seven. मेरा आंसर कितना आ रहा है seven upon three into seven, जो कि आ गया मेरा कितना यार वन अपॉन थ्री। ओ हो हो, यानी कि A one A two one by three, B one B two one by three, C one C two one by three, तीनों बराबर है, यस। तो for what value of k, three, one by three, sorry sorry sorry, k की वैल्यू इतनी, देखो हड़-, हड़बड़ी में मैं गलत करने वाला था, के मेरा सेवन है, तो अगर मेरा के सेवन होगा तो it has infinitely many solutions. ठीक है, करते हैं अपना अगला question. Find whether the lines representing following pair of linear equation, छोड़ो छोड़ो आगे बढ़ो, intersect at a point are parallel और कोइंसिडेंट। देखो हमसे पूछा है कि ये जो लाइन है क्या ये इंटरसेक्टिंग है, क्या ये पैरेलल है, क्या ये कोइंसिडेंट है। यही तो तीन केसेस थे यार, यही तो मैंने ग्राफ बना के दिखाए थे तुम्हें। तो ऑफकोर्स तुम्हें कुछ चेक नहीं करना, तुम बस ये देखोगे कि मेरा A one by A two कितना आ रहा है, वो क्लियरली थ्री अपॉन सिक्स है, यानी कि वन बाई टू, ये देखो ठीक है। मेरा B one upon B two कितना आ रहा है, ये तो यार एक नंबर का भी क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, वन अपॉन टू डायरेक्टली बराबर है। मेरा C one upon C two कितना आ रहा है, सेवन बाई एट। तो एक बात बताओ, इस केस में मेरा जो A one by A two है it is equal to B one by B two, यानी कि या तो पैरेलल होगी या कोइंसिडेंट होगी, इंटरसेक्टिंग तो नहीं है, but it is not equal to C one by C two which is seven by eight. इस केस में क्या होता है, लाइंस होती है पैरेलल, याद है ना तुम्हें, या तो पीछे पन्ना पलट के देखो, लाइंस पैरेलल होती है अगर ये दोनों बराबर है और ये बराबर नहीं है तो, ठीक है। फट्टू क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। Find whether the lines representing the following pair of, again क्या ये इंटरसेक्ट कर रहा है, पैरेलल है, कोइंसिडेंट, अरे यार सेम ही, अच्छा 2017 का ही है क्या, देखो एक सेम सेम, अगला भी सेम होगा। <laughs> तीन क्वेश्चन यार, तो इसको तो होमवर्क लिखो यार, ये तो मैं क्यों कराऊं, यहाँ लिख दो होमवर्क।
ठीक है। अगेन तुम्हें क्या चेक करना है, तुम्हें यही सेम क्वेश्चन करना है, A one A two B one B two C C one C two निकालो, फिर देखो क्या ये हो रहा है, दूसरा केस हो रहा है, कौन सा केस हो रहा है, उसी हिसाब से इसको भी सॉल्व करो और इसको भी सॉल्व करो, ये भी होमवर्क है तुम्हारा। सेम यार 2017 में ये अलग अलग सेट में आया हो गया तो ये क्वेश्चंस, ठीक है, सेम ही क्वेश्चन है बट वैल्यूज अलग है, तुम देख सकते हो, ठीक है, इक्वेशंस अलग है, क्वेश्चन वही पूछा गया है कि क्या वो इंटरसेक्टिंग है, क्या वो पैरेलल है या फिर वो कोइंसिडेंट है, ठीक है। तो बढ़ते हैं यार अपने अगले क्वेश्चन पे, जो कि मुझे क्या दे रखा है, find k for which the following pair has no solution. अच्छा इसमें पहले से दे रखा है। अगेन यार ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है यार, सारे क्वेश्चन सेम आ रहे हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। मुझे क्या निकालना है, नो सॉल्यूशन, यानी कि पैरेलल, यानी कि A one A two is equal to B one B two is not equal to C one C two. तो करते यार इस अपनी चीज को, कितना ज्यादा सिंपल है, राइट। हमारा ए वन ए टू कितना आ रहा है, वो आ रहा है मेरा three upon two k minus one. मेरा बी वन बी टू कितना आ रहा है यार, वो आ रहा है मेरा कितना वन, ये वन बाय है अपॉन के माइनस वन। और मेरा सी वन सी टू कितना आ रहा है यार, ये देखो यहाँ वन है, one upon two k plus one, right. तीनों को बराबर होना पड़ेगा, सॉरी सॉरी इन दो को बराबर होना पड़ेगा, नॉट इक्वल टू दिस, ठीक है। तो इन दोनों को इक्वेट करते हैं पहले तो three upon two k minus one is equal to one upon k minus one. तो कितना आ गया मेरे पास यहाँ से, three k minus three is equal to two k minus one. यहाँ से कितना बचा, कैंसिल आउट करो तो सिर्फ बचा k is equal to three minus one यानी कि टू। के मेरा टू आ चुका है। अब देखते हैं एक बार कि ये ए वन ए टू कितना आएगा अगर के मेरा टू है तो। तो इसकी वैल्यू हो गई three upon two into two minus one यानी कि थ्री अपॉन थ्री यानी कि वन। तो रेशो मेरा वन आ गया ए वन ए टू, तो बी वन बी टू भी वन हो गया, ठीक है। अब देखते हैं C one C two, C one C two at k is equal to two कितना आ रहा है, one upon two into two कितना होता है, four plus one five, which is not equal to A one by A two and B one by B two. तो yes, for this k value is equal to two, the lines are parallel, the lines are parallel. और तुम देख सकते हो यार यहाँ पे नो सॉल्यूशन लिख दो एक्चुअली यार, parallel and have no solution, and have no solution, कभी इंटरसेक्ट नहीं करेगी, कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा, ठीक है। करते हैं यार अपना अगला क्वेश्चन। इसमें मेरे को सेम है यार, हद है, ये खुद करो यार इस चीज़ को, ठीक है, होमवर्क। देखो इसमें डिफरेंस क्या है, एक ही डिफरेंस दिख रहा है यार मेरे को तो, कि एक की जगह इन्होंने ए लगा दिया। For which the following has no solution, देखो सेम क्वेश्चन है, for which the following has no solution, कोई डिफरेंस ही नहीं है, बस इसमें ए की जगह के की जगह ए लगा दिया, तो वही है। हाँ, पर इसमें यहाँ भी ए दे रखा है, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे भी अब मैं इसको ओरल करूंगा, मैं पूरे स्टेप्स नहीं लिखने वाला इसके, क्योंकि होमवर्क है तुम्हारा, तो जल्दी से यार कंफर्म करने के लिए बस तुम्हारा आंसर सेम आए। तो ए अपॉन ट्वेल्व ये आ रहा है मेरा A one by A two, B one B two कितना आ रहा है थ्री अपॉन ए, और सी वन सी टू कितना आ रहा है A minus three by A. अगर ये दोनों नो सॉल्यूशन है तो ये बराबर होना पड़ेगा, यानी कि A square is equal to thirty six. अच्छा यहाँ स्क्वायरिंग हो रही है, ओ तो ए की वैल्यू या तो सिक्स है या माइनस सिक्स है।
अगर ये केस है, अगर मेरा ए सिक्स हुआ तो तो सी वन सी टू कितना हो जाएगा यार? अच्छा ये थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है। मतलब थोड़ा सा बेटर है, ज़्यादा नहीं। एट दो वैल्यूज आ रही है क्योंकि मेरी एक ही यहाँ पे, ये डिफरेंस आ गया। अगर मेरा ए यहाँ पे, अगर मेरा ए सिक्स है तो कितना होगा? Six minus three by six is equal to three by six is equal to one by two right हमारा ये वाला रेशो कितना आ रहा था ए की सिक्स पे? ये आ रखा था सिक्स बाई ट्वेल्व कितना यार? सिक्स बाई ट्वेल्व और दूसरा भी सिक्स बाई ट्वेल्व मतलब थ्री बाई सिक्स यानी कि वन बाई टू तो अगर मेरा ए सिक्स आ रहा है, अगर तो मेरा ए सिक्स आ रहा है तो A one by A two भी वन बाई टू है B one by B two तो ऑफकोर्स सेम होना चाहिए क्योंकि हमने लिया सेम है, पर C one by C two भी वन बाई टू आ रहा है, यानी कि कोइंसिडेंट है कोइंसिडेंट है। तो गलती से भी ये सिक्स मत लिख देना, एक गलत आंसर आ जाएगा। इन्होंने नो सॉल्यूशन पूछा है, पर एक ही एक दूसरी वैल्यू भी है माइनस सिक्स जो कि हम बच्चे छोड़ सकते हैं कंप्लीटली माइनस सिक्स में अगर मेरा ए माइनस सिक्स है तो A upon A one upon A two कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स अपॉन ट्वेल्व यानी कि माइनस हाफ़ और यही मेरा हो जाएगा B one upon B two भी। ये देखो A one upon A two भी यही है और B one upon B two but C one by C two at A is equal to minus six कितना आएगा? देखते हैं एक बार। Minus six minus three upon minus six यानी कि minus nine upon minus six यानी कि plus three by two which is not equal to minus one by two तो यस इस केस में हमारा ए वन ए टू बराबर है बी वन बी टू के but C one C two के बराबर नहीं है, इसका मतलब नो सॉल्यूशन तो this is the answer what A is equal to minus six is the answer A की वैल्यू पूछिए ना minus six is the answer ठीक है यार, बढ़ते यार अपने अगले क्वेश्चन की तरफ़। I guess ये लास्ट क्वेश्चन है। हाँ तो ठीक है यार, हमारा लीनियर इक्वेशन की जितनी भी थ्योरी है, वो समाप्त होने वाली है। तो तुम्हारा नेक्स्ट चैप्टर जल्दी शुरू होने वाला होगा सॉल्यूशंस के बाद, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं करके दिखाऊँगा। स्टार मार्क लगा लो, वैसे तो सिंपल है बट यहाँ पे दो वेरिएबल्स आ चुके हैं। कौन से यार ए और बी मुझसे पूछा है for what values of A and B will be the following system of linear equation has infinite many solutions infinite many के लिए होता है A one A two B one B two C one C two एक बार लिख देते हैं सब कुछ, ठीक है। तो तुम लिखोगे for infinitely many solutions A one by A two must be equal to B one by B two must be equal to C one by C two right इसको एक बार क्या करते हैं, सुंदर से हम मार्क भी कर ही लेते हैं वाई नॉट ठीक है। अब देखते हैं यार A one by A two कितना आ रहा है मेरा? अगर हम मैनुअली निकाले तो वो आ रहा है two upon A plus B तो लिख दो टू अपॉन कितना यार? Two upon A plus B अब देखते हैं मेरा B one by B two कितना आ रहा है। B one by B two की वैल्यू आ रही है माइनस थ्री अपॉन माइनस में ये भी अच्छी बात है, minus A plus B minus three. इसको यार डायरेक्टली हम माइनस माइनस काट सकते हैं, ठीक है तो काट ही देता हूँ मैं, डायरेक्टली लिख लेता हूँ कितना, three upon A plus B minus three, ठीक है। और मेरा C one by C two कितना आ रहा है यार, वो आ रहा है seven upon four A plus B, तो लिख दो seven upon four A plus B, मेरे को तीनों को इक्वल बनाना है, ठीक है। इस बार मेरे को दो इक्वेशंस इक्वेट करनी पड़ेगी। कैसे, ये देखो, सबसे पहले make a one A two equal to b one b two, then b one b two equal to c one c two, और किसी को भी मतलब इन दोनों को इक्वेट कर दो, फिर इन दोनों को इक्वेट कर दो, दैट्स इट, ठीक है। तो पहले वाले को इक्वेट करते हैं, यानी कि two upon a plus b must be equal to seven upon four a plus b. करो क्रॉस, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये बहुत तगड़ा क्वेश्चन होने वाला है भाई, अब मैं बताता हूँ तुम्हें क्यों, ठीक है। ये अच्छा जाएगा यार। तो ये हो गया कितना यार, eight a plus two b is equal to seven a plus seven b. अब कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, देखते हैं। सबसे पहले एट ए सेवन ए, तो ये बचा सिर्फ ए और टू बी को साइड ले जाओ, यानी कि कितना बचा, ए इज इक्वल टू कितना, फाइव टाइम्स बी। ओके, इसको मार्क कर लो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। थोड़ा और अच्छा क्वेश्चन बन सकता था वैसे, बट कोई बात नहीं, ओके यार, ये भी सही है। अब देखते हैं अपना, अब मैं इक्वेट करूंगा किसी को भी, या तो बी वन बी टू को सी वन सी टू से कर लो, एक ही बात है, या फिर ए वन ए टू को सी वन सी टू से कर लो। तो करते हैं यार a one a two should be equal to c one by c two, right. ये हमें क्या देता है यार, देखते हैं एक बार, ए वन ए टू कितना था, again same two upon a plus b must be equal to c one by c two which is seven upon four a plus b. Cross multiply कर दो गाइस, तो कितना हो गया eight a plus two b, क्या ये सेम नहीं हो रहा? ओ मैंने पहले गलती कर दी, वाह <laughs> गलती नहीं की, मैंने क्या किया, मैंने इन दोनों को इक्वेट कर दिया यार। ये जो बी वन बी टू दे रखा है ना और सेवन ए, ये तो ये था, b one b two actually में ये था, कोई बात नहीं, मैंने पहले सी वन सी टू को कंपेयर कर दिया, तो यहाँ लिख देते हैं सी वन सी टू, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। अब मैं बी वन बी टू से कंपेयर कर देता हूँ यार, क्या ही बड़ी चीज़ है, कोई बड़ी चीज़ नहीं, ठीक है। बट इनका रेशियो अलग कर देते हैं, बस यहाँ बी वन बी टू डाल दो एक्चुअली में, जो कि है three upon a plus b minus three. अब एक बार मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, अब एक बार मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा two a plus two b minus six is equal to three a plus three b. यहां से हमें क्या मिलता है यार, ए प्लस बी को उधर ले जाओ एक, तो मेरा बच गया बस a minus six is equal to a plus b. इसको मार्क कर लो अपनी इक्वेशन नंबर टू। अब मुझे क्या मिला है, वाओ, मुझे एक चीज मिली है, यहां तुम देख सकते हो a is equal to five b या फिर a minus five b is equal to zero, और दूसरी चीज a plus b is equal to minus six. क्या ये दोनों linear equation in two variables नहीं है? ए एंड बी में पहले एक्स और वाई की बात हो रही थी, तभी ये क्वेश्चन इतना बढ़िया था। एक तो तीनों को कंपेयर करना था इसमें, पहली बार ऐसा हुआ है, और फिर दूसरी चीज कि ये अपने आप में जो इसका आंसर है वो एक linear equation in two variable है। तो अब मेरे को इसको सॉल्व करना पड़ेगा। बहुत सिंपल है इसको सॉल्व करना, कोई बड़ी चीज़ तो है नहीं यार, ये फट्टू चीज़ दे रखी है। पहले तो इसको कट करके यार अपने इस स्पेयर पेज पे डालते हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करना है, मैं ए और बी की वैल्यू निकालनी, कोई बड़ी चीज़ नहीं यार। ए की फाइव बी इसमें सब्सटीट्यूट कर दो, वेरी सिंपल, ये तो इक्वेशन भी सिंपल दे रखी है। तो five b plus b is equal to minus b, कितना आ गया यार मेरा, माइनस मतलब six b is equal to minus six, और यहाँ से मेरे को बी की वैल्यू मिल चुकी है फाइनल कितनी, b is equal to minus one, इसको मार्क कर लो। और ए की वैल्यू ए है फाइव बी, तो ए की वैल्यू आ गई माइनस फाइव।
तो यार ये दो मेरी ऐसी वैल्यूज है ए माइनस फाइव बी और माइनस वन जिससे कि जो मेरी ये चीज़ है ना, ये इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस करेगी, ठीक है। तुम्हारे लिए एक होमवर्क है यार। होमवर्क क्या है यार तुम्हारा? कि ये बताओ सबसे पहले तो कि ये इंटरसेक्ट कब कब करेगी या किस किस वैल्यू पे नहीं करेगी इंटरसेक्ट, और फिर दूसरा होमवर्क कि ये पैरेलल कब है, ये सेट ऑफ लाइंस पैरेलल कब है मेरी, ये भी बताना है तुम्हें, ठीक है। ये बढ़िया क्वेश्चन दे रखे हैं वैसे मैंने, बट कोई नहीं। तो यार ठीक है, तुम्हारा कंप्लीट जो है लीनियर इक्वेशन मैं ख़त्म करा चुका हूँ, ठीक है। तुम्हारा अभी का होमवर्क क्या है अब अब तुम्हारा होमवर्क है जितनी भी एक्सरसाइज है, पाँच है छः है शायद, आ, मतलब जितनी कहते हैं ये थ्री पॉइंट सिक्स तक होगा, सारी सॉल्व कर दो, सारी सॉल्व कर दो। जो भी क्वेश्चन नहीं होता उस पर यार गोला मार दो। और हम लाने वाले हैं कुछ ही दिनों में, मतलब इसके अगले दो दिन में ही तुम्हारे पास आ जाएगी एन सी ई आर टी सॉल्यूशंस की कंप्लीट वीडियो, ठीक है। और तुम में से एक भला बच्चा टाइम स्टैम्प भी डाल ही देता है उसमें, तो ठीक है यार। साथ ही साथ यार यहाँ तुम्हें एक सरप्राइज़ ये है कि ऑप्शनल एक्सरसाइज मैं अलग से इसकी वीडियो बनाऊंगा, थोड़ी लेंदी हो सकती है क्योंकि थोड़े बढ़िया क्वेश्चन है उसमें एक दो, ठीक है, तो वो भी कराई जाएगी। Although examination point of view से नहीं है, बट अगर तुम एन टी एस सी के वो हो या फिर बाद में तुम अपनी मैथ्स इंप्रूव करना चाहते हो, जेई में हेल्प बहुत ज़्यादा होगी। जितनी भी ऑप्शनल एक्सरसाइज है ना, आई विल सजेस्ट कि तुम सारी करो। ये मत दिमाग में रखो भाई मैं तो बोर्ड का बच्चा हूँ, नहीं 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 भाई, पढ़ाई करो मस्त बिल्कुल, ठीक है। तो मिलते हैं यार तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a nice day.